हमारे नन्ने मुन्ने प्यारे दोस्तों का एक बार फिर से स्वागत है Adventures of Superbody and Miss M में अच्छा दोस्तों पहले मुझे ये बताईए कि कल अपने खाने की प्लेट में से आप में से किस किस ने सीड्स ढूंडे क्या आपके फ्रूट जो आपने खाए उसमें सीड्स थे मुह में आए कोई सीड्स सोचे और बताईए मुझे और तब तक मैं आपको बताती हूँ कि आज के हमारे एपिसोड नमबर थ्री थीम गार्डनिंग में हम लोग क्या करने वाले हैं तो Superbody और दोस्त आज करेंगे Explore English Letter L जिसका sound होता है ल ल ल ल और और भी जानकारी हासिल करेंगे गार्डनिंग के बारे में तो दोस्तो अब इंतजार नहीं करेंगे और पटा पट जट पट बढ़ चलेंगे आज के एपिसोड की तरफ आज के एपिसोड में आपको बता है Superbody की एक बहुत important problem को solve करने वाले हैं उनके दोस्त Superbody ने जो plant लगाया था ना वो बढ़ नहीं रहा है और आज सब मिल जुल कर एक तो letter L explore करेंगे और साथ में help करेंगे Superbody की उनके plant को grow करने के लिए तो देखे सीन है Superbody and team are playing in a park की सब लोग मिल जुल कर पार्क में football खेल रहे हैं और उनका एक दो cycle भी चला रहा है और वहाँ पर आती है कौन Miss M और Miss M सबसे पूछती है Hello friends कैसे हैं आप लोग Hello Miss M हम सब लोग बढ़िया हैं आप कैसी हैं मैं तो ठीक हूँ और ये बताओ कि जो लो लो लास्ट वीक हमने plants team में seed को मिट्टी में डाल के उगाया था वो कैसा चल रहा है Miss M मेरा वाला तो बहुत बढ़िया चल रहा है क्योंकि मुझे अपने plant में से एक बहुत ही चोटा सा लव लव लीफ निकलता हुँ दिखाई दे रहा है और हमारे plants में भी Miss M अरे Super Buddy तुमारा मुझे क्यों लटका है Miss M क्योंकि मेरे plant में कोई change नहीं हो रहा है अरे ऐसे कैसे हो सकता है Miss M Super Buddy के plant में क्यों change नहीं हो रहा है या उसका plant बढ़ नहीं रहा है Miss M हम लगता तो ऐसा ही है और ये जो q meter low level पे है ये भी यही indicate कर रहा है कि आज का adventure हमारा इसी बारे में होने वाला है Super Buddy क्या कहते हो आज हम इसी बारे में जाच परताल करें हा Miss M ज़रूर और सब चलिए मेरे घर की तरफ ये देखने के लिए कि मेरा प्लांट ग्रो क्यों नहीं कर रहा है मैं तो बहुत चिंतित हो गया हूँ लेकिन उससे पहले हम लोग क्या बोलेंगे दोस्तो What is our next step? Let's unleash the power of curiosity आओ दोस्तो मैं दिखाता हूँ कि मैंने अपना प्लांट कहां रखा है वो मेरे कमरे में है यानि कि मेरे बेडरूम में सुपरबड़ी ये तुमने अपने प्लांट को कहां रखा है Have you forgotten क्या तुम भूल गए हो कि प्लांट को ग्रो करने के लिए लग लग लाइट चाहिए होती है इस प्लांट को यहां इस विंडो के पास होना चाहिए ताकि इसको यहां डारेक्ट सूरज की रौशने मिल सके सही कहा बेटा तुमने अब बताओ कि और प्लांट का ध्यान रखने के लिए हमें क्या क्या करना होता है मैं उसको देता हूँ लग लट्स ओफ वाटर नहीं सुपरबड़ी उसको लग लट्स ओफ वाटर नहीं लग लिटल वाटर चाहिए होता है यानि कि थोड़ा कम पानी ओ मिसम मुझे अपनी गलती समझ में आ गई है एक तो मुझे अपने प्लांट को शिफ्ट करना है इस बिंडो के पास ताकि उसको डैरेक्ट लग लग लाइट मिले और उसको देना है लग लग लिटल वाटर ना कि लग लग लॉट्स ओफ वाटर और आपका क्यूमीतर भी यही इंडिकेट कर रहा है कि जब हम अई साथ मिलक कर ऐसे ग्यान को इकठा करते हैं तो वो होती है सबसे बढ़िया लर्निंग अच्छा दोस्तों हम सब लोग मिलके लंच करते हैं मेरी ममी नी लंच बनाया है आव सब लोग मिलके बैठ के हमारे पास है लो लो लेटिस सालड लो लेंटिल सूप लो लेडी फिंगर लो लेमन राइस एंड लो लसी सूप पड़ी ऐसा लग रहा है कि तुम्हारे लंच में आज एक थीम है और दाट इस लेटर एल थीम अरे हाँ खाने की सारी चीज़ें तो लेटर एल की साउंड से शुरू हो रही है अरे क्या ये एक संयोग है नहीं मुझे तो लगता है तुम्हारा प्लैन था सूप बड़ी मिसम मैं यहाँ पर और भी लेटर एल की साउंड की चीज़ें देख पा रहा हूँ जैसे की लाइक लललाइक लललाइक लललाइम्प लललुक इस दरवाजे का ललललॉक है जो की बंद होता है ललललैक से देखो देखो दोस्तों यहाँ पर पड़ा है एक लललार्ज बोल जो भरा है लललीची से तुम सब लोग इतने होश्यार हो गए हो कि मैं देखकर अचमबित रह जाती हूँ सुपरबड़ी एंड टीम मिस एम शुक्रिया इतने अच्छे कॉंप्लिमेंट के लिए लेकिन आप तो जानती है न कि हमारी आज की एक्स्प्लोरेशन तब तक खत्म नहीं होगी जब तक हम लेटर एल का सिम्बल नहीं बना लेंगे तो क्या कहते हो दोस्तो आज हम अपने लेटर एल का सिम्बल किस से बनाएं मैं यह कहता हूँ कि इसको बनाते हैं ल ल लेग्यूम्स के साथ वन्डरफुल चलो भई बताओ क्या क्या माटीरियल चाहिए कुछ नहीं मिसम्, एक पेपर, लेग्यूम्स और कौन्द चलिए दोस्तों शुरू हो जाते हैं और बनाते हैं लेटर एल यानि की ल की साउंड का अक्षर देखिए आप कैसा लग रहा है हमारा लेटर एल का फॉर्मेशन बिना वेट करिए जल्दी से बनाईए लेटर एल लेग्यूम्स के साथ त्यांक्यू मिसम्, आज ना आपने हमें बताया लेटर एल का एक्स्प्लोरेशन जबकि मैंने ये भी जाना कि प्लांट्स को ग्रोप करने के लिए क्या-क्या चाहिए होता है और मेरी गल्तियों का सुधार किया किसने? मेरे दोस्तों ने शुक्रिया दोस्तो हमें यकीन है कि लास्ट वीक के थीम प्लांट्स में आपने लेटर के साथ मिलकर एक प्लांट लगाया होगा तो बैठे और discuss करें learner के साथ कि अगर plants को light water या soil इनमें से कुछ ना मिले तो क्या plant grow करेगा और इस discussion के साथ ही साथ letter L के words की भी एक list पनाईए और learner को दीजे material जैसे के legumes letter L का symbol बनाने के लिए और आज का हमारा सवाल है कि जंगल में जो पौधे उकते हैं उनका ध्यान कौन रखता है दनर के साथ इसके बारे में एक बातचीत करिए और हमें भेजिए उसकी recording team at superbody.in पे Thank you